ये हैं लद्दाख में तैनाद भारत का पहला ब्रम्हास्त सूपर सोनिक ब्रम्होस क्रूज में सक सुखोई ब्रम्होस की जोड़ी मतलब दुश्मन का दिया है ये हैं लद्दाख में तैनाद भारत का दूसरा ब्रम्हास्त जमीन से हवा में मार करने वाली स्वदेशी आकाश मिसाई हवा में चीन के लड़ाको विमानों का काल और ये है लद्दाख में तैनाद भारत का तीसरा ब्रम्हास्त स्वदेशी निर्भय मिसाई रेंज 800 किलोमीटर जिसके नाम से ही चीन के सैनिक भय खाने लगे हैं ये तीनों ही मिसाईलें इस वक्त लड़ाख में एलेसी करफ से इन तीनों मिसाईलों के तैनादी तब की गई है जब चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी ने शिंचियांग और तिबबत क्षेत्र में अपनी खातक मिसाईलों को तैनाद किया है ये लेकि वेस्टन थीएचर कमांड ने 2000 किलोमीटर की रेंज में हमला करने वाले मिसाईल यहाँ पर तैनाद किया है चीन की कारवाई के जवाब में हमारी आर्ण फोर्सेद ने भी इन शित्रों में उपयुक्त काउंटर डिपलाइमेंट किये हैं दक्ष मोड़े ताकि भारत के शेक्योर्टी इंट्रेस्ट को पूरी तरसे लक्षित रखा जा सके चलिए सबसे पहले आपको ब्रम्होस की ताकर बताते हैं यह मिसाईल हवा से हवा में यह जमीन से हवा में मार कर सकती है ब्रम्होस सूपर सोनिक क्रूज मिसाईल की अधिक्तम रेंज 400 किलो मिटर ब्रम्होस दुनिया की सबसे तेज सूपर सोनिक मिसाईल है इसके रफ्ता 2.8 मैक यानि धवनी की क्षमता से तीन गुना तेज है और तीन सो किलोग्राम भारी युद्धक सामगरी ले जाने में ये ब्रह्मोस मिसाइल सक्षम है और ये बहुत बहुत ही बड़ी हमारे पास एक शंता है रमोस की तरह लद्धाख में तैना स्वदेशी आकाश मिसाइल भी उतनी ही विद्धवनसक है जमीन से हवा में मार करने वाली ये मिसाइल किसी भी तरह के मौसम में हमला करने के लिए तैयार है तैयल की रफ्तार करीब 31 किलो मीटर प्रति घंटा है ये 60 किलो विस्फोटक लेकर उनने में सक्षम है एक साथ 64 निशानों पर नज़र रख सकती है और पांच बिमानों पर एक साथ हमला कर सकती है आकाश जो है वो भी एक मिजाइल सिस्टम है ये शॉर्ट रेंज सर्फेस टू एर मिजाइल है साम सर्फेस टू एर मिजाइल और ये जो हवाई खत्रा होता है उसको काउंटर करने के लिए ये बहुत ही उपयोगी है जिसमें ये फास्ट बुविंग एरक्राफ्ट इसको इसको बरबाद कर सकता है इसका रेंज है पचीस किलो मिटर का और ये बीस किलो मिटर की अल्टी चूट तक बहुत ही सफल हो सकता है